कि 15,000 के अंदर आपको एक अच्छे स्मार्टफोन चाहिए ना ठीक है इस वीडियो में बता हुआ कि 15,000 के अंदर कौन-कौन सा स्मार्टफोन सबसे बहतर है और सबसे बेस्ट है मार्केट में अभी 2022 में तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले चार नंबर में ज दिस्प्ले मिलता है इसमें जिसका प्रिक्सल डेंसिटी है 396 PPI उसके बाद ये फोन आता है दोस्त वाटर मतलब रिपिलेंट फोन है थोड़ा बहुत वाटर लग जने से मतलब कुछ नहीं होगा इस फोन को वाटर रिपिलेंट है फोन और इसके बाद इसका जो प्रसेसर एड्रीनो 618 इसका जीपीव है उसके बाद इसका एंड्रोड 11 में रान करता है इसका जो अपरेटिंग सिस्टेम है एंड मतलब ये नियार स्टॉक एंड्रोड एक्स्पिरेंस देगा आपको आपको अगर मतलब एक क्लीन यू आई चाहिए तो उसके लिए फोन बेस्ट है क porch लिए chemical पसंद नहीं है बहुत सारा notification आता रहता है जिस फोन में वह वाला अगर पוסंद नहीं तो यह पन अच्छा है तो इस rear camera से आप 4K video record कर सकते हैं, जो कि 30fps पर विडियो बना सकते है, 4K video, and 120fps पर भी बना सकते है, 4K video, उसके बाद 1080p video भी आप 30, 60 and 240fps पर बना सकते है, and इसका जो front camera दोस्त, वो है 32 megapixel का front camera है, उसके साथ front camera से भी आप 4K video record कर सकते है, 30fps पर, and 1080p video भी आप 30, 60 and 240fps पर record कर सकते है, उसके पाद आ जाता है इसका जो storage है, 4GB and 128GB का storage मिलता है, और एक 6GB and 128GB वेला variant, दो variant मिलता है, और यह जो phone है, LPDDR 4X RAM के साथ आता है, UFS 2.1 का storage है, उसके बाद इसका 3.5mm का jack मिलता है, and bottom में एक loudspeaker दिया हुआ है, और दो microphone है इसमें, Wi-Fi 2.4GHz and 5GHz दोनों है, and dual band Wi-Fi है, Wi-Fi direct है, NFC को support करता है, FM radio भी है, उसके बाद USB Type-C 2.0 है, and USB OTG को support करता है, Bluetooth 5.0 है, और उसी के साथ इसका जो fingerprint है, दोस्त, वो है rear-mounted fingerprint है, phone का rear-mounted fingerprint है, and accelerometer, accelerometer, gyroscope and proximity, यह सारा sensor मिलता है इसमें, इसके साथ, and 6000 image का battery है, 20 out का first charger मिलता है, जो की turbo power first charger मिलता है, इसमें, moto का, 6GB 128GB वाला जो variant है, इसका price है अभी 14,999 रूपीज, यह phone आप flip card से ले सकते है, और अगर आपका कुछ card पगरा का offer मिलता है, तो उसमें और 1000 रूपिया मैनस हो जाएगा, उसमें आप देख लेना, flip card में, तो इसके बाद जो phone आता है दोस्त, वो है, तीन number में जो phone आता है, वो है Samsung Galaxy F23, इसका जो display है दोस्त, वो है TFT display, LCD display है, Full HD plus 120Hz वाला display है, इसमें Gorilla Glass 5 का protection दिया हुआ है, और 6.6 inch का display है, प्लास्टिक फ्रेम, प्लास्टिक बेक के साथ आता है, Snapdragon 750G इसका processor है, जिसका की 8 nanometer base में है, और Android 12 version है इसमें, Adreno 619 का GPU है इसमें, इसका जो rear camera है दोस्त, वो है 15 megapixel का main camera है, 8 megapixel का ultrawide camera है, और 2 megapixel का macro camera दिया हुआ है, इसमें कोई OIS का support नहीं मिलता है इसमें, और इसमें आप 4K video 30fps पे record कर सकते हैं, and 1080p video 30fps पे record कर सकते हैं, इसके साथ इसका selfie camera है दोस्त, वो है 8 megapixel का selfie camera दिया हुआ है, इसमें आप 1080p video 30fps पे record कर सकते हैं, और इसका memory के बारने बात करते हो, इसमें 4GB 128GB वाला variant है, और एक है 6GB 128GB वाला variant, इसमें 2 variant मिलता है, LPDDR 4X RAM के साथ आता है, और इसका जो 3.5mm jack मिलता है इसमें एक, और इसमें Wi-Fi direct है, Wi-Fi dual band Wi-Fi है, और Bluetooth 5.0 का support करता है, NFC है, FM radio का support करता है, और FM radio record कर सकते हैं, और इसका USB Type-C है, USB Type-C 2.0 है, और USB OTG को support करता है, fingerprint है, मतलब side-mounted fingerprint है, gyroscope है, accelerometer है, और proximity compass, proximity sensor, और virtual proximity sensing, यह सारे कुछ sensors मिलता है इसमें, और इसके बाद इसमें 5000 एमेज का एक battery मिलता है, और 25 watt का charger मिलता है, और इसका जो price है दोस्त, वो 15,999 रूपीस, और इसका एक offer लागा के आपको यह 14,999 रूपीस में मिल जाएगा आपको ही, तो चले दोस्त, इसका अगले जो phone है, वो है, दो number में जो phone है, वो है Redmi का Note 10, Redmi Note 10, यह phone में जो features के साथ आता ही है, सुपर M.O.L.D. 6.43 इंच का डिस्प्ले मिलता है, जो की Corning Gorilla Glass 3 का protection है इसमें, और IP53 dust and splash resistance है, 409 PPI जिसका pixel per density है, और 1100 nits इसका peak brightness है, उसके बाद इसका जो processor है दोस्त, हो है Mediatek का Helio G95 processor है, जो की 12 nanometer base में है, और इसका processing speed है दोस्त, 2.05 GHz, और यह Android 11 operating system का साथ आता है, और MIUI 2.5 इसका जो phone का जो operating system है, और इसके बाद इसका जो GPU है दोस्त, वो है Mali G76 का, और camera के बारा में बात करें, तो 64 Mpx का main camera मिलता है, उसी के साथ एक 8 Mpx का ultra wide and 2 Mpx का depth and 2 Mpx का micro camera मिलता है, इन में से आप 4K video 30 fps पर record कर सकते हैं, and 1080p video 30, 60 and 120 fps पर record कर सकते हैं, इसके बाद आ जाता है, इसका जो front camera है, 30 Mpx का front camera मिलता है इसमें, जिसमें आप 1080p video 30 fps पर बना सकते हो, और इसका जो storage की बारें बात करें तो RAM ROM के बात करें तो 6 GB 128 GB वाला एक variant है, और एक है 8 GB 128 GB वाला, तो इन में से आप कोई भी ले सकते है, 6 GB 128 GB और एक है दोस्त, 6 GB 64 GB के साथ भी आता है, और EFS 2.2 का storage है, LPDDR4X RAM के साथ आता है, 3.5 mm का एक jack है, और dual stereo speaker मिलता है इसमें, मतलब जितना phone बता है, सब में से dual speaker नहीं मिलता है, इसमें dual speaker मतलब dual stereo speaker मिलता है इसमें, यह एक प्लस पॉंट है सफ़न का, और इसके साथ इसका जो वाइफा के बारें बात करते हैं, तो 2.4 GHz और 5 GHz दोनों वाइफा है, Bluetooth 5.0 है, इन्फरेट पोर्ड है, उसके साथ NFC को सापोट करता है, FM Radio है, USB Type-C 2.0 है, और USB OTG है, fingerprint है, तो side-mounted एक fingerprint है इसमें, और IR blaster है, IR blaster जो कि किसी भी आप remote sensing काम को करते हैं, मतलब जो भी remote में काम होता है, वो mobile से आप operate कर सकते हैं, मतलब IR blaster दिया हुआ है इसमें, और उसी के बाद, एक Z-axis vibration motor मिलता है, proximity sensor है, gyroscope है, accelerometer है, and ambient light sensor है, यह सारे sensor के साथ आता है, इसके बाद इसका battery camera मात करें, तो 5000 mh का एक battery मिलता है, 33 watt का एक charger है इसके साथ, इसका जो 6 GB, 64 GB वाला जो variant है, इसका price है, 13,999 रूपीस, और यह offer लाए के flip card में, आपको 12,999 रूपीस में मिल जाएगा, इसका जो 6 GB, 128 GB वाला जो variant है, वो 14,999 रूपीस उसका price है, वो आपको offer लागा के, 13,999 रूपीस में मिल जाएगा, और एक variant है दोस्त, जो की 8 GB, 128 वाला जो variant है, उसका price है 16,499 रूपीस, जो की offer लागा के आपको, 15,999 रूपीस में आ जाएगा, एक नमबर में जो फोन आता है दोस्त, वो है Realme 8, Realme 8 Q, इसको मैंने एक नमबर में रखा, क्योंकि इसका बहुत सारा रिजन है, तो सबसे पहले इसका जो डिस्पलो है, Super AMOLED डिस्पले है 6.4 इंच का, Full HD प्लास 60 हर्ज, नर्मल रिफ्रेश रेट बाला इसका डिस्पले है, डिस्पले उतना खास नहीं है, लेकिन AMOLED डिस्पले है ठीक है, 1000 nits का प्रिक बाइटने सा इसका, एड 409 PPI पिक्सल देंसिटी है, MediaTek Helio G95 का प्रस्टार मिलता है 12 mm में, 2.05 GHz इसका प्रसेसिंग स्पीड है, Mali G70 6 का एक GPU मिलता है इसमें, Android 11 को सपोर्ट करता है, Realme UI 2.0 है इसमें, इसका जो मेन केमरा 64 MP का, 8 MP का एक अल्टरावाइट केमरा दिया हुआ है, और 2 MP का और 2 केमरा दिया हुआ है, PDF को सपोर्ट करता है, LED फ्लाइस है, 4K 30 fps पे इसमें वीडियो रेकॉर्ड कर सकते हैं, और एक बात है, 1080p वीडियो 30, 60 and 120 fps पे रेकॉर्ड कर सकते हैं, Gyro EIS है, UIS Stabilization है, और 16 MP का एक फ्रॉंट केमरा है इसमें, जिसमें आप 1080p वीडियो 30 and 120 fps पे बना सकते हैं, Gyro EIS है, फ्रॉंट केमरा भी भी और इसका Storage and Memory के बारें बात कर रहें तो 4GB, 64GB के साथ आता है, 4GB, 128GB के साथ आता है, और एक आता है, 6GB, 128GB and 8GB, 128GB, 4 variant के साथ आता है, EOS 2.1 का Storage है, LPDDR 4X RAM के साथ आता है, 3.5 mm का Jack मिलता है, और Loudspeaker के साथ आता है, नीचे एक ही Loudspeaker है इसमें, और Wi-Fi 2.0, 2.4 and 5 GHz दोनों है, और Bluetooth 5.1 के साथ आता है, NFC को सपोट करता है, USB Type-C 2.0 है, USB OTG को सपोट करता है, Fingerprint scanner है, एक Under Display, सबसे बाड़ी बात इसलिए इसको मैं एक नमबर में रखा, Under Display Fingerprint Sensor है इसमें, उसके बाद Accelerometer मिलता है, Gyroscope, Proximity, Compass, ये सारा Sensor के साथ आता है, इसका बैटरी है दोस्त हो है, 5000 एमेज के बैटरी मिलता है, उसके साथ 30W का Charger भी मिलता है, इसका जो प्राइस है दोस्त हो, 15,999 रूपीस है, जो कि आप ओफर लगा के, 15,199 रूपीस में आपको ये मिल जाएगा, तो इन चार फोन में से आप कोई भी ले सकते है, आपको जो अच्छा लगे, तो आप बताएए आपको कौन सा फोन अच्छा लगता है सबसे, वो आप कमेंट करके बताएए, तो फिर मिलेंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कले बाई बाई